हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग flange making करना सीखेंगे, किस तरह से flange बनाया जाता है। flange का इस्तेमाल पाइपलाइन को जोड़ने के लिए किया जाता है, तो इसको किस तरह से बनाएंगे, क्या-क्या डायमेंशन चाहिए, फार्मूला क्या है, और एक ट्रिक मैं बताऊंगा जो कि बहुत ही इजी ट्रिक होगा, जो कि वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अगर ज्वाइन नहीं किए हैं तो अभी तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। साथ ही मेरे दूसरे चैनल को सपोर्ट कर दीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। किस तरह से flange बनाना, ये जो ड्राइंग मैंने बनाया है ये एक flange का ड्राइंग है, साथ में मैं फोटो भी डाल दूंगा कि किस तरह से flange होता है। तो इसको बनाएंगे कैसे, इसका मेजरमेंट होता है ओडी, आउटर डायमीटर, ये जो देख रहे हैं ना, ये है आउटर का डायमेंशन है। आईडी इनर डायमेंशन है, ये वाला से लेके यहाँ तक का जो रहता है ये इनर डायमेंशन है, ठीक है। और एक pcd होता है। pcd क्या है, hole centre to hole centre, देख रहे होंगे मैंने मार्किंग कर दिया, इसको pcd बोला जाता है। तो ये तीन मेजरमेंट हम लोग को पहले लेना पड़ता है flange बनाने से पहले। ये कहाँ से मिलता है अभी आप क्वेश्चन करोगे, तो ये हम लोग को एक तो ड्राइंग दिया जाएगा, उस पर बना हुआ रहेगा, इस तरह से लिखा रहेगा मेजरमेंट, उस साइज का आपको flange बनाना होगा, या तो कोई डेमो flange आप लोगों को दिया जाएगा, उसका हिसाब से आप लोगों को flange बनाना पड़ता है इंडस्ट्रियल एरिया वगैरह में। तो ये प्रोसेस होता है। इसका मेजरमेंट आप लोगों को अगर कोई flange देता है तो आपको तीन मेजरमेंट लेना है, आउटर डाया का मेजरमेंट लेना है, इनर डाया का मेजरमेंट लेना है, साथ ही pcd का डायमेंशन आप लोगों को मेजर कर लेना है। ये तीन मेजरमेंट करके सबसे पहले आप लोगों को लिख लेना है, या तो जिस साइज का flange बनाना है वो डायमेंशन आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाता है। ये आप लोग समझ गए। अब चलते हैं फॉर्मूले में और समझते हैं किस तरह से flange बनाया जाता है, उस पर कितने होल किए जाते हैं, उसको किस तरह से डिवाइड किया जाता है, तो सारा अभी हम लोग समझते हैं। ये मैंने ड्राइंग करके रखा हुआ आप लोगों को समझाने के लिए। ये सेम मैंने देखिए यहाँ पे आउटर डाया लिख के रखा हुआ 140, आईडी 70, pcd 105 mm। ये सारा कहाँ से मिला, मैंने इसको मेजर करके रखा हुआ था, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये सोचिए मेरे को flange दिया गया है, इसी डायमेंशन का मेरे को दूसरा flange बनाना है, तीन होल का, चार होल का, पांच होल का। मैं अभी तीन चार आप लोगों को बना के दिखाऊंगा, सेम डाय-, सेम डायमेंशन का, बट होल अलग अलग रहेगा।
तो ये मैंने मेजरमेंट लिख के रख लिया है। यहाँ पे देखिए ये फार्मूला है दोस्तों, ठीक है। फार्मूला क्या है, हम लोग को कोर लेंथ निकालना है। कोर लेंथ किसको बोला जाता है, एक होल से लेके दूसरे होल का जो लेंथ रहता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो लेंथ है उसको कोर लेंथ बोला जाता है, ठीक है। तो वो हम लोग को पहले निकालना पड़ता है, जितना भी होल करना है तभी आप होल कर पाओगे फॉर्मूले में। pcd किसको बोला जाता है, देखिए pitch circle diameter. ये जो सर्कल देख रहे हैं, ये वाला सर्कल जो देख रहे हैं ये pcd है, इसको pcd बोला जाता है। ये वाला सर्कल जो है ये आईडी का सर्कल है। ये बाहर वाला जो देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक वो ओडी का सर्कल है। और ये जो सर्कल है जिस पे होल बनेगा वो होता है pcd, ये वाला pcd, ठीक है, pitch circle diameter. अब इसका फार्मूला है दोस्तों, ये है फार्मूला। पहले ए मैंने लिख दिया इसको कि पहले हम लोग को डिग्री निकालना पड़ता है, कितना डिग्री है। जब तक आप डिग्री नहीं निकालोगे तब तक ये फॉर्मूले में यूज नहीं होगा। साइन डिग्री यहाँ पे दिख रहा होगा आप लोगों को। तो हम लोग को सबसे पहला काम क्या करना है, डिग्री निकालना है कि कितना डिग्री है। तो ये डिग्री हम लोग कैसे निकालेंगे, मैं अभी आप लोगों को कैलकुलेटर में करके दिखा देता हूँ किस तरह से आप लोगों को इसका डिग्री निकालना है। डिग्री निकालने के लिए क्या करना है आप लोगों को, 360 डिग्री क्या होता है, 360 डिग्री ये सर्कल है, pcd का पूरा सर्कल है। तो 360 डिग्री से नंबर ऑफ होल को डिवाइड कर देना है आप लोगों को, भागा कर देना है, तब इसका साइन का जो डिग्री है यहाँ हम लोग को पता चल जाएगा। तो सबसे पहला ये इसमें क्या करेंगे हम लोग, थ्री होल बनाएंगे। अभी कितना होल बनाएंगे, इस पर थ्री होल बनाएंगे। तो हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले 360 से 360 भागा नंबर ऑफ होल है तो थ्री होल करना है। तो इसका आंसर कितना आता है मैं आप ही आप लोगों को कैलकुलेटर में करके दिखा देता हूँ। ये कैलकुलेटर निकल गया दोस्तों। अभी इस पे हम लोग भागा करके देख लेते हैं। 360 भागा कितना होल करना है हम लोग को, थ्री, तो यहाँ पे थ्री करेंगे तो कितना हो रहा है, 120। तो हम लोग को यहाँ पे लिख लेना है, इस ये जो फार्मूला है इसको अभी कॉपी कर लेना। ये ए का था, यहाँ पे ए का कितना निकल गया, 120 डिग्री। कितना डिग्री हम लोग को चाहिए था, 120 डिग्री। ए का आंसर क्या आया, 120 डिग्री। अब हम लोग को बी को यहाँ नीचे कर लेना है। बी में क्या है, साइन डिग्री। यहाँ पे साइन डिग्री के जगह में आप लोगों को क्या करना है, ये डिग्री अभी लिखेगा, हम लोग को डिग्री चाहिए था। तो यहाँ पे क्या होगा, साइन 120 डिग्री भागा टू गुना pcd. pcd कितना है यहाँ पे देख लीजिए 105, यहाँ पे pcd लिखा हुआ फॉर्मूले में। तभी यहाँ पे हम लोग 105, यहाँ पे कोर लेंथ अभी हम लोग का निकल जाएगा। अभी हम लोग को क्या करना है, साइन 120 भागा टू करना है, ठीक है। यहाँ यहीं पे करके देख लेते हैं, कैलकुलेटर में देखिए ऑप्शन देता है, इसको क्लीन कर लीजिए। साइन का ऑप्शन आ गया, साइन एक वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी भागा टू करना है, भागा टू, कितना आ गया आंसर यहाँ पे देखिए, आंसर आ गया है zero point eight six six, ठीक है, गुना एक सौ पाँच। इसको फिर से कर लीजिए कॉपी। अब इसको काट लेते हैं। अब ये दोनों को हम लोग को गुना करना है, zero point eight six six गुना एक सौ पाँच, एक सौ पाँच। आंसर कितना आ गया देख लीजिए, आंसर आ गया नाइन्टी पॉइंट नाइन्टी थ्री। तो ये क्या है, ये कोर लेंथ है। अभी हम लोग को इसको डिवाइडर में सेट करना पड़ेगा। इस डिवाइडर में सेट करेंगे ninety point nine three M M में सेट करेंगे अभी हम लोग। इसको सेट करने के बाद जब हम लोग इस पर घुमाएंगे तो यहाँ पे थ्री होल बनेगा, वो भी मैं लाइव आप लोगों को अभी करके दिखा देता हूँ। ठीक है, मैं सेट कर लेता हूँ पहले इसको डिवाइडर को। इसी तरह से डिवाइडर आएगा, इस पे ये, ये मैंने पेंसिल पेन लगा के रखा हुआ है, इसका डिवाइडर आता है, flange making करने के लिए डिवाइडर आता है, जिसका फोटो आप लोगों को दिख रहा होगा। तो इस पर मैं अभी सेट कर लेता हूँ, कितना सेट करना है, ninety point nine three M M. ठीक है, इसमें इसको मैं सेट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने इसको अभी सेट कर लिया है, मैं दिखा भी देता हूँ आप लोगों को। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए nineteen ninety point nine three. अगर ये नाइन थ्री की जगह हंड्रेड हो जाता ना तो वन हो जाता है यहाँ पे नाइन्टी पॉइंट वन। तो क्या है, पॉइंट वन एम एम से थोड़ा सा कम रखना है आप लोगों को। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा, देख लीजिए नाइन्टी से थोड़ा सा मैंने आगे रखा हुआ है, पॉइंट नाइन थ्री है बोल के। अब इसको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। एक सेंटर पंच मारा जाता है सबसे पहले pcd के लाइन पे, उसके बाद डिवाइडर को इस तरह से मार्किंग किया जाता है, इस तरह से मार्किंग किया जाता है। ठीक है, ये एक मार्किंग हुआ। अब यहाँ पे हम लोग को दूसरे, यहाँ पे एक सेंटर पंच मारा जाता है फिर से, फिर वहाँ से एक बार मार्किंग किया जाता है इस तरह से, इस तरह से बैठा लीजिए। उसके बाद और एक मार्किंग कर लीजिए इस तरह से, यहाँ पे मार्किंग आ गया, देख लीजिए। अब यहाँ पे फिर से और एक सेंटर पंच मारा जाता है इस जगह पे जहाँ पे मार्किंग आएगा। उसके बाद उसका दोबारा से एक दागी इस तरफ में कर दिया जाता है। देखिए एकदम जो पॉइंट था इस पे आया है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप तीन होल कर लीजिए, जो साइज का चाहिए, बारह एम एम का चाहिए, सोलह एम एम का चाहिए, जो एम एम का चाहिए उस एम एम का आपको यहाँ पे एक होल आ जाएगा, यहाँ पे एक होल आ जाएगा और इस जगह पे एक होल आ जाएगा। तो ये थ्री होल अब बन गया, इसी डायमेंशन के flange में अब थ्री होल बन गया। अब सोचिए इस पे हम लोग को फोर होल बनाना था, तो इसको भी हम लोग फिर से कैलकुलेट करके देख लेते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा होगा तो इसको स्किप एकदम नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है। मैं अभी फोर होल भी बना के आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने सेम एक ड्राइंग और एक बना के रखा हुआ है। ये मैंने अभी आप लोगों को थ्री होल का समझाया पूरा। सेम फॉर्मूले को यूज करेंगे यहाँ पे हम लोग को। यहाँ पे भी मैंने वही ओडी लिया है, वही आईडी लिया है, pcd भी उतना ही लिया है। देख लीजिए यहाँ पे भी सेम लिखा हुआ है, बट इस पे अभी हम लोग चार होल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से मैंने समझा दिया फार्मूला क्या है, कोर लेंथ का ये फार्मूला है। pcd pitch circle diameter, जो pcd का डायमीटर रहता है उसको pcd बोला जाता है, ठीक है। pcd किसको बोला जाता है, होल टू होल जो डायमीटर रहता है उसको pcd. यहाँ पे मैंने फिर से लिख दिया है ए थ्री सिक्सटी डिग्री भागा नंबर ऑफ होल। हम लोग को फिर से भागा करना है, तो अभी हम लोग कितने होल के लिए ये कर रहे हैं, चार होल के लिए कर रहे हैं। इस पे अभी हम लोग चार होल बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, थ्री सिक्सटी भागा चार बराबर कितना होता है देख लेते हैं हम लोग, कैलकुलेटर में करके देखते हैं, इससे कंफ्यूजन नहीं होगा आप लोगों को भी। थ्री सिक्सटी भागा चार नाइन्टी, आंसर कितना आया, नाइन्टी डिग्री। अब यहाँ पे बी वाले में आएगा, इसी में कोर लेंथ अभी लिख लेगा ये फॉर्मूले में। बी का क्या है, साइन डिग्री, तो ये जो लिखला ना ये डिग्री है, साइन का डिग्री है। साइन नाइन्टी डिग्री भागा टू गुना pcd है, pcd हम लोग का कितना है, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बराबर। अब इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, सिंपल सा है। यहाँ पे साइन का मार्क दिया हुआ, साइन क्लिक कर दीजिए। साइन कितना है, नाइन्टी, साइन नाइन्टी भागा टू भागा टू कितना आ गया यहाँ पे, zero point seven zero seven one गुना एक सौ पाँच। अभी हम लोग को इसको करके देखते हैं कितना आंसर आता है, ठीक है दोस्तों। तो अभी इसका आंसर आया zero point seven zero seven one, गुना एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, आंसर कितना आ गया seven four point two four. ठीक है, ये आंसर है, एम एम में आएगा। कभी भी आंसर जो आता है वो एम एम में आप लोगों को सेट करना है। तो इसको भी अभी हम लोग सेट करके देखते हैं कि यहाँ पे चार होल आ रहा है कि नहीं। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ मेजरमेंट टेप में, उसके बाद आप लोगों को फिर से इसका सर्कल में मैं चार होल का मार्किंग करके मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने डिवाइडर को अभी सेट कर लिया है, आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए हंड्रेड में मैंने लिया, यहाँ पे देखिए seventy four point two four आ रहा, तो सेवेंटी फोर से थोड़ा सा मैंने हल्का सा आगे रखा हुआ। तो इस तरह से पॉइंट के बाद अगर कुछ आए तो थोड़ा सा बढ़ा के आप लोगों को रख लेना है। ठीक है, इस तरह से देखिए आपके सामने मैंने इसको सेट किया हुआ, सेवेंटी फोर से थोड़ा सा आगे दिख रहा, सेवेंटी फाइव से थोड़ा सा कम दिख रहा है। अब इसको हम लोग करके देख लेते हैं इस पर pcd पे सेम सेंटर पंच पहले pcd के लाइन पे एक मारा जाता है इस तरह से। ठीक है, उसके बाद एक मार्किंग किया जाता है, इस तरह से मार्किंग करना है। फिर ये इसके नीडल के यहाँ पे सेंटर पंच मारना है आप लोगों को फिर से। फिर यहाँ पे एक मार्किंग करना है आप लोगों को, इस तरह से मार्किंग करना है। फिर यहाँ पे एक सेंटर पंच आप लोगों को लगाना है इस जगह पे। ठीक है, फिर आप लोगों को एक मार्किंग करना है। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, यहाँ से हम लोगों ने सेंटर पंच मारा था इस जगह से। ठीक है, तो यहाँ पे चार होल का भी हम लोग को मार्किंग आ गया। तो चार होल का जो मार्किंग आया इस पे आप लोगों को जितने का भी करना है, सोचिए बारह एम एम का करना है, सोलह एम एम का करना है, उतना का होल आप लोगों को यहाँ पे मार्किंग करके कट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, तो ये है फॉर्मूला। ये देखिए इस पे अभी चार होल बन, बन गया है। अब इसी फॉर्मूले में मैं पांच होल भी आप लोगों को अभी मैं बना के दिखा देता हूँ लास्ट में, उसके बाद मैं इजी एक मेथड बता दूंगा। देखिए दोस्तों सेम फार्मूला है, मैंने फिर से एक ड्राइंग बना के रखा हुआ आप लोगों को पांच होल के लिए समझाने के लिए। ये मैंने चार होल का भी समझाया, तीन होल इससे पहले मैंने समझाया था आप लोगों को। तो इसी फॉर्मूले से लास्ट अभी पांच होल बनाकर हम लोग देख लेते हैं होता है या नहीं होता है। pcd वगैरह सेम है हम लोग को। तो अभी क्या है, ये मैंने बता ही दिया, कोर लेंथ है, pcd भी मैंने बता दिया। अब सेम है, ए बराबर थ्री सिक्सटी डिग्री भागा नंबर ऑफ होल, कितना करना है हम लोग को, पाँच करना है। अभी पाँच, पाँच होल बनाना है। तो हम लोग इसको तुरंत कैलकुलेट करके देख लेते हैं कितना होता है। ठीक है, यहाँ पे कैलकुलेट करके देख लेते हैं, थ्री सिक्सटी भागा पाँच, सेवेंटी टू बराबर आंसर आया सेवेंटी टू। तो यहाँ पे क्या होगा, बी में कोर लेंथ के लिए साइन सेवेंटी टू हम लोग को डिग्री मिल गया। कितना डिग्री है, भागा टू गुना pcd. अब इसको हम लोग करके देख लेते हैं साइन को। यहाँ पे साइन की क्लिक करना है आप लोगों को सेवेंटी टू, ठीक है, सेवन टू सेवेंटी टू भागा टू भागा टू, आंसर कितना आ गया zero point five eight seven seven गुना pcd कितना है हम लोग का यहाँ पे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच। इसको गुना करके अभी हम लोग देख लेते हैं तुरंत, zero point five eight double seven गुना एक सौ पाँच, आंसर कितना आ गया sixty one point seven zero M M में आएगा। मैं फिर से बता दे रहा हूँ आप लोगों को, फिर से मैं इसको तुरंत अभी डिवाइडर पे सेट कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को pcd के लाइन पे फिर से हम लोग मार्किंग करके देखते हैं पांच होल का सही मार्किंग होता है या नहीं होता है। देखिए दोस्तों, मैंने इसको अभी सेट कर लिया है sixty one point seven zero में। यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ, देखिए लाइव में दिखा रहा हूँ इसलिए कि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो। यहाँ पे देखिए sixty one point seven zero, तो सिक्सटी वन से थोड़ा सा मैंने आगे रखा हुआ है क्योंकि पॉइंट सेवन जीरो आया हुआ है आंसर में, मैंने सिक्सटी टू नहीं किया है, देख लीजिए आप लोगों को दिख रहा होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को डिवाइडर को सेट कर लेना है। यहाँ पे मैंने मार्किंग कर दिया क्योंकि समझ नहीं आ रहा कहाँ पे सेंटर पंच मारा है, तो यहाँ पे सोचिए हम लोगों ने सेंटर पंच लगाया है। आप एक पहला मार्किंग करेंगे इस तरह से, यहाँ पे फिर से आप लोगों को सेंटर पंच मारना है, फिर से और एक मार्किंग करना है, फिर से आप लोगों को एक सेंटर पंच मारना है यहाँ पे, फिर से इस तरह से आप लोगों को एक मार्किंग करना है, फिर जहाँ पे मार्किंग आया है वहाँ पे और एक सेंटर पंच लगाना है, फिर और एक मार्किंग करना है आप लोगों को। सॉरी यहाँ पे दिख नहीं रहा तो गलत जगह पे हो गया है, यहाँ पे देखिए आ गया है, इस जगह पे आ रहा है और यहाँ से फिर से हम लोग यहाँ पे लेंगे। देखिए एकदम एक्यूरेट जगह में आ गया। काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच होल का भी बन गया। हम लोग को फिर से मैं बता दे रहा हूँ, जितना का होल करना है वो आप लोग कर सकते हैं, बारह एम एम का, सोलह एम एम का, वो आपके ऊपर है, ड्राइंग में मिलता है या flange का मेजरमेंट ले लीजिएगा, होल का साइज कितना है उस साइज का आप लोगों को होल कर लेना है। तो इसी फॉर्मूले से आप लोग छः होल, सात होल, आठ होल, जितना होल करना है वो आप लोग आराम से इस तरह से flange बना सकते हैं। ओडी और आईडी को मेजर करके मार्किंग करना बहुत बड़ा बात नहीं है। अगर ओडी सोचिए एक सौ चालीस है तो उसका हाफ आप लोगों को सत्तर सेट करके डिवाइडर में घुमा देना है तो एक सौ चालीस का राउंड बन जाता है। आईडी सत्तर है तो थर्टी फाइव में राउंड कर दीजिएगा तो सेवेंटी का आईडी बन जाएगा। pcd का भी सेम मार्किंग कर लेना है और इस फॉर्मूले से जो आंसर आए उसका हिसाब से आप लोगों को मार्किंग कर लेना है दोस्तों। अब इसका मैं एक इजी फार्मूला आप लोगों को बता देता हूँ। ये है इजी फार्मूला दोस्तों, जो कि मैं लास्ट में बताऊंगा बोला था। इसका मैंने क्या किया है, आप लोगों को डिग्री पहले ही ये पूरा जो साइन डिग्री भागा टू है, उसका कैलकुलेशन मैंने पहले ही करके रख दिया है। इसको नोट करके रख लीजिए या स्क्रीनशॉट करके रख लीजिए। जितना का होल करना है उतना का pcd का खाली आप लोगों को लिखना है, कितना pcd है, चार होल करना है सोचिए तो pcd कितना है वो डालिए, बाकी इसको डाल के गुना कर लीजिएगा, आंसर जो आएगा उस हिसाब से आप चार होल कर सकते हैं। पांच होल का भी सेम है, pcd खाली डालिए, कोई सा भी pcd जो भी आपको मिले उसको डालना है और इसके साथ गुना कर देना है, जो आंसर आए उस पर आप लोगों को पाँच होल बन जाएगा। तो अभी हम लोग करके देख लेते हैं इसको तुरंत, ये किस तरह से इसमें हम लोग अभी छः होल करके देख लेते हैं। अभी पाँच होल किया था, छः होल अभी कोई फार्मूला का कैलकुलेशन नहीं करेंगे, कैलकुलेशन मैंने पहले ही बता दिया। अब सीधा सा क्या करेंगे, छः होल के लिए pcd कितना है हम लोग का, pcd एक सौ पाँच, एक सौ पाँच गुना कितना है जीरो पॉइंट फाइव, इसको करके देख लेते हैं कितना आंसर आ रहा है, उस हिसाब से हम लोग मार्किंग कर लेंगे इसको। एक सौ पाँच गुना जीरो पॉइंट फाइव कितना आ गया आंसर, fifty two point five M M. ठीक है, तो ये fifty two point five M M में सेट करके इसको जब हम लोग डिवाइडर में कर लेंगे तो यहाँ छः होल बन जाएगा, जो कि मैं करके अभी तुरंत आप लोगों को दिखा देता हूँ।
देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है, 52.5 आ रहा था तो 52 से मैंने देखिए थोड़ा सा आगे सेट किया हुआ है। अब इसी से हम लोग यहाँ पे कर लेंगे, पहले एक मार्किंग कर लेते हैं इसको। सोचिए सेंटर पंच हम लोगों ने कोई प्लेट में किया जाता तो सोचिए ये सेंटर पंच किया हम लोगों ने। अब यहाँ पे डिवाइडर को पहले सेट किया जाता है, सेंटर पंच के जगह पे ये स्लिप कर रहा, सेंटर पंच इसीलिए मारा जाता है कि डिवाइडर स्लिप ना करे। अब यहाँ पे एक मार्किंग करते हैं, फिर इस जगह से हम लोग और एक मार्किंग कर लेते हैं यहाँ पे, फिर इस जगह से और एक मार्किंग कर लेना है आप लोगों को इस तरह से, फिर सेम इस जगह से और एक मार्किंग कर लेना है इस जगह पे। अब दोबारा यहाँ से हम लोग को और एक मार्किंग कर लेना है यहाँ पे, सॉरी इस जगह पे। तो यहाँ पे देखिए छः होल का अभी मार्किंग हो गया। यहाँ से भी इसको करेंगे तो एकदम एक्यूरेट आएगा। तो अभी छः होल का मार्किंग देखिए बिना फार्मूला का, सिर्फ इसको आप लोगों को गुना करना है pcd के साथ, आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। आप इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं और यहाँ पे देखिए छः होल का अभी जगह आसानी से मिल गया आप लोगों को। ठीक है दोस्तों, तो यही फार्मूला था, इजी मेथड भी मैंने बता दिया, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, आप लोगों को इतना फॉर्मूले में डिवाइड वगैरह नहीं करना पड़ेगा और आसानी से आप लोग होल कर सकते हैं दोस्तों।
वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के मेंटेनेंस रिलेटेड वीडियो मेरे चैनल में अपलोड होते रहते हैं। चैनल का मेंबरशिप नहीं लिए हैं तो अभी तुरंत जाकर मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कर दीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।